दिख बैंक्स और एजेंस के थूँ जब इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें कमिशन भी इन्वाल्ड होता है बट ग्रोपे नो कमिशन जब इन्वेस्ट करना हो तो डाउनलोड ग्रोप कहते हैं हर परिशानी आपको जीने का एक नया तरीका सिखा जाती है कोरोना वाइरस से भी शायद भारती रेलवे यही सीखने की कोशिस कर रहा है तभी तो इन दोनों रेलवे के अतकारियों के बीच ट्रेनों में एक नई क्लास शुरू करने की चर्चा जो शोर से हो रही है तरसल चर्चा शुरू हुई है रेलवे के उन पुराने टिपों के फिर से इस्तिमाल की जो इन दोनों करोना रोग्यों के लिए आईसोलेशन वाड के रूप में बदले जा रहे है रेल मंत्राने ने देशी तकनीक से बने 20,000 स्लीपर कोच में फिर बदल कर आईसोलेशन वाड में बदलने का फैसला किया है इस पर काम भी तेजी से चल रहा है और देश के सभी रेल डिवीजनों में करीब 5,000 नौन एसी स्लीपर कोच को आईसोलेशन वाड में बदला जा रहा है इन में मिडल बर्थ को काट कर अटाये जा रहा है जिस से मरीजों को रखने पर भी डिस्टेंस बना रहे है रेलबे के कुछ अथकारियों का कहना है कि जब ये संकत खत्म हो जाएगा तो इन 20,000 डिपों का क्या होगा इन्हें आउक्षन में बेज दिया जाएगा या फिर डिसिंफेक्ट करके फिर से गाडियों में जोड़ा जाएगा अगर गाडियों में चोड़ा जाएगा तो फिर किस क्लास के तहत इन में टिकेट की बिक्री होगी इसी पर ये सुजाओ आया है कि जिस तरह से AC 2-tier sleeper coach की श्रेडी बनी हुई है उसी तरह non-AC 2-tier sleeper coach के नाम से एक नई श्रेडी क्यों ना सुरू की जाए कुछ अधकारियों का कहना है कि isolation ward बनाए गए कोच में क्यों ना फिर से middle birth चोड़ दिया जाए लिकिन उसमें सबय भी ज़्यादा लगेगा और खर्च भी पढ़ जाएगा अगर ऐसे सुजाओ पर अमल किया जाता है तो इस नई श्रेडी में sleeper class के मुकाबले ज़्यादा किराया हो सकता है एक अतकारी का कहना है कि जैसे AC 3-tier और AC 2-tier की किराय में अंतर है उसी तरह non-AC 2-tier class की किराय में अंतर हो सकता है हाला कि उन्होंने ये भी इस पस्ट किया कि अभी इस बात की सिर्फ चर्चा शुरू हुई है इस पर अभी कोई फैसला नहीं आया है तो अगली बार जब आप train ticket बुक करने जाएं और आपको नई class दिखाई पड़े तो हैरान मत होई